तो ये देखिए पूरा मेरा एंट्रेंस है यहाँ से, ये है मेरा बाहर का एरिया। और अब एंटर हो रहे हैं अंदर। ये मेरे ससुर जी बैठे हुए हैं और यहाँ मेरी गाड़ी खड़ी हुई है
जो पेपर होता है नमाजें।
और यहाँ गाड़ी खड़ी है। ये राइट हैंड को है एक कमरा। तो ये देखिए यहाँ पर सोफे रखे हुए हैं, यहाँ टॉय रखे हैं और ये एक सीनरी सी लगी हुई है। यहाँ पर एक है मिरर और ये है पूरे कमरे का व्यू। तो ये देखिए ये है, यहाँ पर छोटी सी रैक रखी हुई है, थोड़ा ज़रूरत का सामान, और ये बच्चे यहाँ पर लगाए हुए हैं और एक सोफ़ा यहाँ पर लगा हुआ है। तो ये पूरा है। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये एकदम सीलन सी, पूरे घर में हमारे सीलन ही सीलन है और मेंटेनेंस बाकी है पूरे घर की, और जो भी हो पाता है हमसे वो कर लेते हैं थोड़ा बहुत। तो अब हम बाहर चलते हैं। और ये है मेरे ससुर जी का कमरा, ये वहाँ ये उनका बेड है और एक ये है यहाँ पर बेड, तो ये लगा हुआ है।
के एक्स से करेंगे, अगर
तो ये देखिए ये है बेड और ये मेडिसिन का डब्बा है। यहाँ पर मेडिसिन अपने ससुर जी के लिए रखे हुए हैं और ये ऐसे रखा हुआ है। वहाँ पर है कूलर और ये बक्सा है, उस पर रस बिस्किट है थोड़ा सा। और ये देखिए पूरा घर मतलब कैसा हो रहा है, यहाँ पर वॉच लगी हुई है। तो बस अब निकलेंगे यहाँ से बाहर
अब कॉमन टर्म निकालेंगे। ये हम लोग का चेहरा तो नहीं आया।
और अब इस वाले कमरे में जा रहे हैं। तो ये देखिए ये पूरे कमरे का है व्यू। ये यहाँ नमाज़ पढ़ने के लिए ही है कमरा। यहाँ पर दो बेड तो पड़े हुए हैं लेकिन यहाँ पर कोई नहीं सोता है और यहाँ नमाज़ ही पढ़ी जाती है। तो ये देखिए ये है पूरा व्यू। और ये कपड़े सूख गए हैं, इसे अभी फोल्ड करने हैं।
तो यहाँ पर ये देखिए मशीन रखी हुई है और यहाँ पर हम सिलाई करते हैं, ये बक्से वगैरह हैं यहाँ पर। और ये है फ्रिज,
देखो फिर
यहाँ पर भी एक फ्रिज रखा हुआ है और एक किचन में रखा हुआ है, दो फ्रिज है।
इसके बीच में कुछ नहीं, ये सबसे
बाहर चलते हैं दूसरे रूम में।
इस पूरे को इस पूरे से करना है, तो साथ को करना पड़ेगा।
और ये मेरा बेडरूम है।
तो एक्स 4x into करेंगे तो एक्स
तो बेडरूम में ये देखिए यहाँ पर टीवी है और यहाँ पर घड़ी लगी हुई है। यहाँ पर मेरे बच्चों का लैपटॉप है, ये बुक्स वगैरह रखी हुई हैं।
कॉमन चीज़ें बाहर निकाल देंगे।
यहाँ पर पिलो रखे हुए हैं, चादर है, ये सब सजा के रखा है बच्चों ने। यहाँ पर बुक्स रखी हुई हैं और डिक्शनरी का सामान है और ये थोड़ी सी सजा के रखा हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए है सीनरी, और ये मेरे बच्चे ने ना सब गोद के रखा हुआ है। दीवारें बहुत ही गंदी सी हो रही हैं और अब मेंटेन होगा। अभी अगर से वो लॉकडाउन ना होता तो अब हो चुका होता। और यहाँ पर है ड्रेसर, ड्रेसिंग टेबल, और ये मेरी है अलमीरा, एक ये पुरानी वाली है और इसका तो हमने आप लोगों को दिखाया था, मेकओवर किया था, इसमें वॉलपेपर लगाया था इस अलमीरा में। और एक ये नई वाली है और ये रखा हुआ है कूलर। तो ये देखिए ये है मेरा पूरे रूम का व्यू। यहाँ पर कपड़े वगैरह टंगे हैं। तो अब चलते हैं किचन की तरफ। तो सबसे पहले ये है डबल डोर फ्रिज और ऊपर रखा हुआ है ये वास।
अब ये वाला नंबर इससे भी हो गया, इससे भी हो गया, इसका मतलब ये नंबर
और इधर सामने से आएंगे तो यहाँ पर है वॉच और यहाँ टाइम देखने में आसानी रहती है।
1 माइनस 1 आ गया। अब 1 1 1 से करेंगे,
और यहाँ पर ये देखिए सारे जग मग मतलब जो भी है सब यहाँ पर लगे हुए हैं।
अब दोनों के साथ सब अलग अलग नंबर दिख रहे हैं, बट ये कॉमन है, ये भी 2 है, ये भी 2 है, बाकी सब 1 नंबर है, ये 1 है, तो ये क्योंकि अलग है इस 2 प्लस 2, क्योंकि ये दोनों 2 ही हैं तो इनको एक साथ मिला के लिख सकते प्लस
और ये सब मेरे बच्चों के कप्स वगैरह हैं। और ये देखिए यहाँ पर और सारी चीज़ें हैं। और यहाँ रखा मेरा ट्राइपॉड, क्योंकि हमें जो है किचन में ज़्यादा काम रहता है इसलिए ट्राइपॉड तो यहीं पर रहता है शूट करने के लिए।
ऐसे ये कॉमन है, ये भी 2 है, ये भी 2 है, ऐसे देखो ये भी 2x है, ये भी 2x है, इसलिए हम लोग इसके नंबर दिए।
और यहाँ पर ये सारे डब्बे वगैरह रखे हुए हैं। यहाँ पर रखा है
तो यहाँ पे 2x होता है, यहाँ पे 3x होता तो हम लोग यहाँ
अवन और यहाँ पर है इंडक्शन। ये देखिए यहाँ पर बन रही है चाय। और ये है खिड़की, यहाँ पर मेरा रखा है कुकटॉप और यहाँ पर लिड वगैरह रखी हुई है। ये एप्पल कटर जो आपको दिखाया ही था हमने वीडियो में, यहाँ पर ये। और ऊपर है इसमें एग्जॉस्ट फैन। और मेरे घर की हालत ना बहुत ही ख़राब हो रही है, इसको डेंटिंग पेंटिंग की ज़रूरत है, लेकिन हो चुका होता अगर लॉकडाउन ना होता तो। लेकिन अब
कर देंगे।
क्या करें, वो कहते हैं ना कि किस्मत से ज़्यादा और वक्त से पहले किसी को कुछ नहीं मिला है तो हमें कैसे मिल जाएगा। तो हमें वक्त का इंतज़ार करना पड़ेगा। तो अब चलते हैं बाहर और यहाँ पर बच्चे स्टडी कर रहे हैं और मेरे बच्चे हैं, उनके फ्रेंड्स हैं, सब स्टडी हो रही है। यहाँ पर डाइनिंग टेबल रखी हुई है। और ये जो है कूलर ये ख़राब हो चुका है, इसे बनवाना है। और यहाँ पर थोड़े से प्लांट लगे हुए हैं। ये खिड़की है, यहाँ पर ये देखिए लॉक्स वगैरह रखे हुए हैं। यहाँ पर लाइट है और यहाँ पर बाल्टियाँ रखी हुई हैं पानी वानी। ये देखिए यहाँ पर है चेयर रखी है। इस साइड है बाथरूम, यहाँ पर सिंक लगी हुई है। और यहाँ पर है एक शीशा, मिरर, और इधर है बाथरूम। तो ये देखिए है यहाँ पर मेरा लगा हुआ है गरम पानी हीटर। और यहाँ पर ये है थोड़ा बहुत सामान, यहाँ पर है नीचे बाल्टी और इधर है टॉयलेट, उसे क्या ही दिखाना। और यहाँ पर भी है एक मिरर लगा हुआ है, वो सामने है स्टोर रूम। और बस फिर हमें जाना है ऊपर, ऊपर के साइड चलते हैं।
हाँ भाई साहब बोला है। अरे 8 1 9 8 2 16 8।
और यहाँ पर देखिए कपड़े फैले हुए हैं, इतने सारे कपड़े धुले हैं।
और लम करो धीरे धीरे बोल पाऊंगा।
कपड़े धो रही यहाँ मेरी बहू कपड़े धो रही है, अभी दिखाएंगे नहीं।
हाँ मैं कहा पानी चल रहा। अरे भैया नहीं,
और यहाँ पर प्लांट्स वगैरह लगे हुए हैं।
ये सब क्यों बना है?
ये है छत और ये है ऊपर, ऊपर के साइड। चलिए ऊपर भी चलते हैं। और एक ये भी है किचन।
तो ये अभी मेरी बहू आई हुई है, मतलब मेरी नंद की बहू, और ये उनका किचन है। अभी वो मायके गई हुई थी तो इसलिए तो ऐसे ही है। ये देखिए है यहाँ पर सब सामान। ये है उनके किचन का व्यू। और अब बाहर चलते हैं, ये रूम में चलते हैं। ये रखा है कूलर और ये सब भी है। हमने बताया ना आपको पूरे घर में सीलन बहुत ज़्यादा है, इस वजह से ये घर की क्या हालत हो रही है। बस किसी तरह से मैनेज कर रहे हैं। अब जल्दी से वक्त आएगा कि ये सब सही हो जाएगा इंशाअल्लाह। और ये जाल पड़ा हुआ है, इस पे है पन्नी पड़ी है और ये एक रखा है अम्ब्रेला और यहाँ लॉक लगा हुआ है। एक रूम ये भी है। और ये ऐसे थोड़ा सा चूल्हा बना के रखा हुआ था और वो देखिए उसमें पेड़ उगाए हैं ऐसे करके। और फिर अब ऊपर को जाना है। तो ये देखिए यहाँ पर भी हमने कपड़े सुखाए हुए हैं। यहाँ पर ये बच्चों ने डाली थी और कैसे नीचे की तरफ हो रही है। तो ये देखिए यहाँ पर भी प्लांट्स लगे हुए हैं और थोड़े बहुत फूल पौधे यहाँ पर भी लगे हुए हैं। और ये पूरी छत का है व्यू। इधर मेरे घर के पीछे मैदान सा है, बहुत बड़ा, काफ़ी बड़ा सा मैदान है। और ये देखिए यहाँ पर मोटर चल रहा था तो अभी टंकी भर चुकी है तो बंद कर दिया है। और ये है बाथरूम टॉयलेट की छत। तो बस यहीं तक था हमारा home tour. आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और पास ही लगे बेल आइकन को भी दबा दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शब्बा खैर, thank you. दुआओं में याद रखिएगा। Thank you all.